फ्रेंड्स, मेरा नाम है लैम्ब एंड स्वागत है आपका Technology talks के एक नए कूल वीडियो में। तो फ्रेंड्स let's begin. Friends, हमारा पहला अपडेट samsung की ओर से है। samsung अगले साल में अपने गैलेक्सी एस फ्लैगशिप फोन के दस साल सेलिब्रेट करने वाला है। तो फ्रेंड्स, अगले साल हमें Galaxy S ten plus phone भी मिलने वाला है। तो साउथ कोरिया की रिपोर्ट के अनुसार एस टेन प्लस में हमें ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलने वाला है। उसमें से एक सोलह मेगापिक्सल रेगुलर स्नैपर होने वाला है, दूसरा तेरह मेगापिक्सल टेलीफोटो लेंस मिलने वाला है एंड जो तीसरा कैमरा होगा वो बारह मेगापिक्सल वाइड एंगल लेंस होने वाला है। एंड शायद हमें गैलेक्सी ए नाइन में भी आने वाले फ्यूचर में ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलने वाला है। तो फ्रेंड्स, samsung भी हुआवे की रेस में हुआवे के साथ अपने कदम मिला रहा है एंड ट्रिपल कैमरा वाला फोन लेकर आ रहा है। फ्रेंड्स, हमारा अगला अपडेट Xiaomi की ओर से है। Xiaomi की ओर से आने वाला Poco F one phone India में बाईस अगस्त को लॉन्च हो सकता है एंड ये फ्लैगशिप फोन्स को कड़ी टक्कर देने वाला है। एंड फ्रेंड्स, ये फ़ोन की प्राइस शायद पच्चीस हज़ार तक होने वाली है। तो फ्रेंड्स, देखते हैं कि Xiaomi का ये Poco F one phone OnePlus को कितनी टक्कर दे रहा है, क्योंकि उसके specification almost same OnePlus six की सिक्स के जैसे ही है। तो फ्रेंड्स, देखते हैं Xiaomi का ये Poco F one OnePlus को कितनी टक्कर दे पाता है। फ्रेंड्स, हमारा अगला अपडेट Google Pixel की ओर से है। एंड्रॉइड पाई के अपडेट आने के बाद Google Pixel यूजर्स ने नोटिस किया है कि Google Pixel में फास्ट चार्जिंग में थोड़ा इश्यू हो गया है, उनका फास्ट चार्जिंग फास्ट नहीं हो पा रहा है। तो फ्रेंड्स, कोई बात नहीं, आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, गूगल अपने अगले अपडेट में उसको फिक्स कर देगा।
फ्रेंड्स, हमारा अगला अपडेट वीवो की ओर से है। वीवो ने अपना नया mobile Y eighty one Indian market में लॉन्च कर दिया है एंड इस फ़ोन की प्राइस होगी बारह हज़ार नौ सौ नब्बे रुपीज़। एंड फ्रेंड्स, ये मिड रेंज फ़ोन में ये फ़ोन सब सबको टक्कर देने वाला है और इसके बहुत सारे कॉम्पिटिटर भी कॉम्पिटिटर फ़ोन्स भी मार्केट में अवेलेबल है, जैसे कि Realme one, Honor nine, Redmi Note five Pro and ये Redmi Note five Pro. And ये फ़ोन में हमें नॉच भी मिलने वाला है। तो देखते हैं फ्रेंड्स, वीवो का ये फ़ोन कितना इंडियन मार्केट में कितना अपने कॉम्पिटिटर के स्पीड में कितना टिक पाता है। फ्रेंड्स, हमारा अगला अपडेट Asus की ओर से है। Asus का नया zenbook pro Indian market में लॉन्च हो चुका है एंड ये लैपटॉप में हमें सिक्सटीन जी बी रैम मिलेगी, पाँच सौ बारह जी बी की एस डी डी स्टोरेज मिलने वाली है। एंड ये लैपटॉप में हमें इंटेल का i seven eight eight seven five zero H processor मिलने वाला है एंड इसकी प्राइस होगी एक lakh seventy nine thousand nine hundred and nineteen rupees हो, होगी। तो फ्रेंड्स, देखते हैं कि Asus का ये zenbook pro laptop market में कितना टिक पाता है। फ्रेंड्स, हमारा अगला अपडेट Vodafone की ओर से है। Vodafone ने अपना नया प्लान इंडिया इंडियन मार्केट में इंट्रोड्यूस कर दिया है एंड ये प्लान के मुताबिक इसमें नाइन्टी नाइन रुपीज़ के प्लान में हमें अनलिमिटेड एस टी डी calls करने की फ्रीडम मिलेगी, वो भी अट्ठाईस दिनों तक। पर प्लान में हमें Vodafone की ऐप से ही ये तो ऐप से या तो फिर हमें उसकी ऑफिशियल वेबसाइट से ही हमें रिचार्ज करना पड़ेगा।
फ्रेंड्स, हमारा फाइनल अपडेट आईबॉल की ओर से है। अगर फ्रेंड्स आप आईबॉल के स्पीकर यूज करते हो तो ये आपके लिए खुशखबरी है। आईबॉल अपने एक दो टावर स्पीकर लेकर आ चुका है एंड ये स्पीकर में हमें सब कुछ मिलने वाला है, जैसे कि three point five M M jack, U S B port, ये सारे फीचर्स मिलने वाले हैं। एंड ये स्पीकर में हमें काराओके फंक्शन भी मिलने वाला है। एंड फ्रेंड्स, ये स्पीकर की प्राइस होने वाली है सत्रह हजार चार सौ निन्यानवे रुपये। तो फ्रेंड्स, आपको आईबॉल के स्पीकर अच्छे लगते हैं एंड आप अपने कंप्यूटर के लिए या फिर अपने होम थिएटर के लिए आईबॉल के स्पीकर यूज करते हो तो आप हमें हमारे कमेंट सेक्शन में बताइए एंड आने वाले फ्यूचर में आप ये स्पीकर को बाय कर सकते हो। फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। आप हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड बेल आइकॉन दबाना मत भूलिएगा, जिससे आपको डेली अपडेट्स मिलते रहेंगे। हम रोजाना ऐसे ही वीडियो लेकर आते रहेंगे। तब तक के लिए friends, good bye, take care and have a nice day. Friends, आज एक और बात आपसे करनी है। हमने जो Redmi Note five Pro six G B variant वाला फोन था जिसका हमने गिव अवे रखा था, उसका फ्रेंड्स वो गिव अवे का रिजल्ट फ्रेंड्स सोलह अगस्त को आपको हमारे technology talks में ही आपको मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स स्टे ट्यून एंड आपके पास अभी भी एक दिन है, आप मैक्सिमम अपने ग्रुप में शेयर कर सकते हो, अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कर सकते हो, आप अपने फैमिली ग्रुप फैमिली ग्रुप में भी शेयर कर सकते हो। तो फ्रेंड्स स्टे ट्यून।